स्वागत है दोस्त आपका इस संडे की ब्रह्मचर्य क्यू एन ए वीडियो में। आप लोगों के बहुत ज़रूरी सवाल आए हुए थे ब्रह्मचर्य को लेकर, क्या क्या चीज़ें अपनानी होती है ब्रह्मचर्य में जिससे कि हम लंबे समय तक के लिए brahmacharya ka palan कर पाएँ, अश्लीलता से बचें। और अगर किसी ने बहुत ज़्यादा मात्रा में वीर्यनाश किया है बचपन में तो वीर्य की भरपाई कैसे करें, आज की इस वीडियो में इसके बारे में भी बात करेंगे। जो भी सवाल आप लोगों के आए हुए हैं एक एक करके हम इसको कवर करते हैं, क्योंकि किसी का एक अगर डाउट है तो वो बहुत लोगों का डाउट हो जाता है। एक सवाल है तो वो बहुत लोगों को काम भी आएगा। चलिए देखते हैं क्या क्या सवाल आया हुआ है। क्या ब्रह्मचर्य में रोमांटिक मूवी या सीन देख सकते हैं? देखिए आजकल के टाइम में ये जो शब्द है ना रोमांस, इसको लोगों ने बदनाम कर दिया है। इसका मतलब सिर्फ इतना नहीं है कि एक इंसान दूसरे इंसान के साथ शारीरिक संबंध बना रहा है, प्रेम कर रहा है, ये मतलब बदल गया है। आप अगर पीछे चले जाएं थोड़ा टाइम में, एक टर्म यूज़ किया जाता था रोमांटिसिज्म। कवि हुआ करते थे आज से करीब 200 साल पहले, और वो कुदरत से प्यार करते थे, कुदरत के साथ खुद को जोड़ते थे, वो भी रोमांस था। तो आप अगर किसी भी तरह का सीन देख रहे हैं तो मत देखिए। अगर आप brahmacharya ka palan कर रहे हैं आजकल के टाइम में, ये रोमांस के नाम पर क्या-क्या चीज़ें दिखाई जाती हैं, आपको इससे सतर्क रहना है। अगला सवाल, एक ऐसा मोटिवेशन दो भाई जिससे कि ब्रह्मचर्य कभी ना टूटे। आप कर्म पर ध्यान दें अपने। आपका आज का कर्म आने वाले कई साल तक आपको फल देगा। आप जो आज करेंगे उसका जो भी रिजल्ट आएगा वो आपको ही मिलेगा। अगर आप अपने साथ अच्छा करते हैं, कुछ अच्छा लोगों के लिए करना चाहते हैं, आपका इंटेंशन अगर अच्छा है तो आउटकम भी वैसा ही मिलेगा। अगर आप खुद को धोखा नहीं देते तो आने वाले टाइम में समय भी आपका साथ देगा। मान लीजिए आप इतने साल में वीर्यनाश करते आए हैं, सोच कर देखिए थोड़ा सा, आपको मिला क्या? एक बार किया आपने, दो बार किया, फिर मन करता है फिर किया, ऐसा करते करते 10 साल 20 साल निकल जाते हैं लोगों के। इतनी छोटी सी ज़िंदगी है, ऐसी चीज़ों में वेस्ट करना है। अगला सवाल, इम्यूनिटी कितने दिनों में बढ़ेगा? देखो ये मत पूछो इम्यूनिटी कितने दिनों में बढ़ेगा, ये पूछो कि इम्यूनिटी कैसे बढ़ेगा। आप ये जो सर्दियों का मौसम है ना, इसका यूटिलाइज करें अच्छे से। सेहत बनाने वाला सीज़न है ये। आप चाहें तो आंवला का सेवन कर सकते हैं। अगर मैं अपनी बात करूं तो मेरा ये डेली का रूटीन है कि लंच में अगर मैं चावल खा रहा हूं, दाल खा रहा हूं, तो साथ में 2 आंवला का सेवन मैं करता हूं।
वो पिकल जैसा उसका सब्सटीट्यूशन बन जाता है। अचार अगर आप नहीं खाते तो आंवला का इस्तेमाल कर सकते हो, खट्टा लगता है और वो फ़ायदेमंद भी है। अगर आप उसको बॉईल करते हैं तो वो दाल और चावल के साथ अच्छा कॉम्बिनेशन उसका बनता है, तो आप खा सकते हैं, बहुत फ़ायदा होगा। इम्यूनिटी भी ज़बरदस्त तरीके से बढ़ती है। अर्जेस को कंट्रोल कैसे करें, यह है अगला सवाल। जब भी अर्जेस आए आपको, आप उसको कंट्रोल ना करें, आप उसको ट्रांसम्यूट करें, उसकी दिशा बदलें। मान लीजिए आपको अभी बहुत ज़्यादा मन कर रहा है गलत काम करने का, एक्सहेल करें, आपने सांस को बाहर फेंका, जितना हो सके सांस को बाहर फेंके, कोई ऊर्जा ना बचे। अब फिर आपको इमेजिन करना है कि जो नीचे की ऊर्जा है वो ऊपर की तरफ जा रही है। फिर आपको वो लोकेशन को छोड़कर किसी दूसरे जगह जाना है, वहां पर जाकर कोई काम करना है आपको, जिससे कि आपका माइंड, आपका एनर्जी कोई अच्छे जगह पर यूटिलाइज हो पाए। अगला जो सवाल है, हर महीने एक बार स्वप्न दोष हो जाता है, इसको कैसे ठीक करें? देखो, एक टाइम ऐसा आएगा जब आपको स्वप्न दोष नहीं होगा, ना के बराबर होगा। अभी जब मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ, बहुत लोगों के कमेंट्स आते हैं इसको लेकर कि भाई स्वप्न दोष का क्या इलाज है। आप जब brahmacharya ka palan कर रहे हैं, जब आपके एक महीने होंगे, हो सकता है आपको एक बार स्वप्न दोष हो। जब आप दूसरे महीने में प्रवेश करते हैं तो आपको लगता है कि उतना स्वप्न दोष का समस्या अब मुझे इस महीने नहीं हुआ। जब तीसरे महीने में जाते हैं, हो सकता है और ना हो। जैसे जैसे दिन बढ़ते जाते हैं, आप एक चीज़ एहसास करेंगे कि brahmacharya ka palan करते हुए आपकी कब्ज की समस्या ठीक होती है। आप जब सुबह सुबह उठते हैं, ब्रह्म मुहूर्त के दौरान उठते हैं, जल्दी सो जाते हैं, आप किसी भी प्रकार का अश्लीलता भरा कंटेंट नहीं देखते हैं, साथ में आप ध्यान करते हैं, जब ये सारी चीज़ें आप कंबाइन करते हैं तो स्वप्न दोष की समस्या नहीं होती है। हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि अगर आप ये सारी चीज़ें फॉलो करें, स्वप्न दोष की समस्या जड़ से खत्म हो सकती है। लेकिन थोड़ा सा पेशेंस रखें, अपने आप को टाइम दें। अभी अगर आपको स्वप्न दोष हो रहा है, आप देखें, आगे का विजन बनाएं कि मुझे सात आठ महीने बाद मैं एकदम स्वप्न दोष से मुक्त हो गया, एकदम वीर्य मेरे शरीर में घूम रहा है, आप ये एहसास करेंगे। लेकिन थोड़ा सा पेशेंस रखें तब के लिए। अगला जो सवाल है वो ये है कि ब्रह्म मुहूर्त का सही टाइम कौन सा है? आप तीन बजे उठें अगर आपसे हो पाए तो। वही लोग उठें और उनको ही फायदा मिलता है जो रात में जल्दी सोते हैं। अगर आपकी नींद पूरी नहीं हुई है, मान लीजिए आप एक बजे रात में सो रहे हैं और किसी ने आपको कह दिया कि ब्रह्म मुहूर्त में उठने के सौ, दो सौ, तीन सौ फायदे हैं, उसके लिए आप दो घंटे की नींद लेते हो, एक बजे से लेकर तीन बजे तक आप सोते हो, फिर जाग जाते हो, तो फिर ब्रह्म मुहूर्त का कोई फ़ायदा नहीं है। आपको मान लीजिए ब्रह्म मुहूर्त के फ़ायदे उठाने हैं तो उसके लिए आपको जल्दी सोना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि brahmacharya का आपको फ़ायदा मिले तो आपको डिसिप्लिन में रहना होगा।
अगर आप चाहते हैं कि आपको भोजन का संपूर्ण लाभ मिले तो आपको भोजन को होशपूर्वक तरीके से खाना है। उसमें ही चबाने की क्रिया आ जाती है, उसमें ही अच्छा भोजन क्या है आपके लिए, बुरा भोजन क्या है, उसमें ही आ जाता है। अगर आप होशपूर्वक तरीके से भोजन करते हैं तो। अगर आपका माइंडसेट अच्छा है भोजन करते हुए तो वो सारी चीज़ें डिसाइड करती हैं कि आपको फ़ायदे मिलेंगे या नहीं मिलेंगे। सिमिलरली जब आप ब्रह्म मुहूर्त में उठते हैं तो आपकी नींद पूरी होनी चाहिए, तब आपको फ़ायदा मिलता है। तीन बजे उठोगे, मैक्सिमम फ़ायदा होगा। इसके बाद अगला सवाल, क्या ब्रह्मचर्य से पिंपल ठीक होते हैं? देखिए, अगर आप मेरे से पूछेंगे तो मुझे तो फ़ायदा हुआ है। पिंपल और एक्ने की समस्या मुझे थी। जो लोग मुझे पहले से देख रहे हैं उनको पता होगा कि मुझे एक्ने और पिंपल हुआ करते थे। मेरे फोरहेड पर, मेरे चीक्स पर बहुत ज़्यादा पिंपल और एक्ने की दिक्कत थी, लोग ये देखते थे। बहुत ज़्यादा ऑयली स्किन रहता था मेरा। जैसे जैसे टाइम गुजरा, मैंने एकदम डिसिप्लिन में रखकर अपने डाइट को मेंटेन किया, लाइफस्टाइल को थोड़ा सा चेंज किया, अच्छी चीज़ों में खुद को इन्वॉल्व किया, अपने बारे में जानने की कोशिश करी, ध्यान में रहा मैं, तो उससे मुझे बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ। अगर आप किसी भी प्रकार का क्रीम लगा रहे हैं तो ये सारी चीज़ों को अवॉइड करके आप अंदरूनी इलाज करें, तब जाके आपको फ़ायदा मिलता है। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बोला है, मैं हर दिन सुबह में उठकर प्राणायाम का अभ्यास करता हूँ। अगर मैं नहीं करता किसी दिन, कपालभाति प्राणायाम हो गया, अनुलोम विलोम हो गया, तो मुझे लगता है कि कुछ अधूरा रह गया। अगला जो सवाल है वो ये है कि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में होते हुए brahmacharya ka palan kaise kare? Very interesting question. आज के समय में अगर आप brahmacharya ka palan करना चाहते हैं तो वो सेम फंडा है जो हजारों साल पहले था। आपको अपने भीतर जाना होगा, और कोई उपाय नहीं है। जहां पर बाकी सारे लोग बाहरी आडंबर में फंसे हुए हैं, बाहर से खुद को अट्रैक्टिव बनाना चाह रहे हैं, आप खुद के भीतर जाइए, क्योंकि जैसे जैसे दिन गुजरेंगे ब्रह्मचर्य में आप ये एहसास करोगे कि दुनिया माया है। और ये ऐसे ही नहीं होगा, मेरे कहने से आपको समझ में नहीं आएगा, आपको उसका स्वाद चखना पड़ेगा। जब आप अपने भीतर जाओगे, एक टाइम ऐसा आएगा आप ये एहसास करोगे कि मैं ये सारी चीज़ों में फंसा हुआ था, सब झूठ है। आप खुद बोलोगे ये बात, सब झूठ है, ये मेरा ये जो शरीर है यह झूठ है, मेरा शरीर किसी चीज़ को पकड़ा हुआ है। आप एक टाइम ऐसा अनुभव करोगे, आपको लगेगा कि ये शरीर भी किसी काम का नहीं है, क्योंकि तब आप ये एहसास करोगे कि आप इस शरीर से भी बढ़कर कुछ हो। शरीर बस एक टूल है, आज है कल नहीं रहेगा, लेकिन एक ऐसी एंटिटी है जो हमेशा रहेगी, उसके बारे में जानो, तब होता है ब्रह्मचर्य। अगला सवाल, प्रोजेक्ट के बारे में बताओ भाई, वेट कर रहा हूँ। हाँ, मैंने बोला था ना कि न्यू यूट्यूबर्स के लिए कुछ ऐसी चीज़ें आ रही हैं, तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Instagram का लिंक मिलेगा, वहाँ पर मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताने वाला हूँ। अगर आप आते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा, क्योंकि वहाँ पर मैं एकदम बेसिक चीज़ों का इस्तेमाल करके हम लोग सब एक साथ ग्रो करने की कोशिश करेंगे।
आप अगर ऐसा सोच रहे हैं कि डेली लाइफस्टाइल में मुमकिन ही नहीं है ब्रह्मचर्य, या फिर मान लीजिए कि एकदम कोई रिसोर्सेज अवेलेबल नहीं है कि आप यूट्यूबर बन पाएँ, या फिर ऐसा कुछ अगर आपको लग रहा है कि प्राणायाम करने की सुविधा नहीं है घर में, या फिर वैसा माहौल नहीं है, अगर आपको थोड़ी सी शांति चाहिए लेकिन घर में ऐसा माहौल नहीं है, आपको लग रहा है बहुत सारी दिक्कत है छोटी मोटी अलग अलग तरह की, तो जो भी बेसिक से लेकर एडवांस तक जो भी समस्या आपको है, बड़ी समस्या छोटी समस्या जो भी आपको है, उसके बारे में हम थोड़ा सा और कम्युनिकेट कर पाएंगे अच्छे तरीके से। तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Instagram का लिंक मिलेगा, आप आइए वहाँ पर, मैं धीरे धीरे करके बताता चलूँगा, जैसे जैसे आप देखेंगे आपको समझ में आएगा कि हम किस तरफ बढ़ रहे हैं, हमारा डायरेक्शन क्या है। तो लिंक आपको मिलेगा Instagram का इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। अगला सवाल, क्या कोई ऐसा तरीका है जिससे कि एकदम इंस्टेंटली वीर्य की भरपाई करी जा सके? काश इसके लिए कोई चमत्कारिक तरीका होता। चमत्कार से वीर्य की भरपाई नहीं होती है, वो होती है आपके डिसिप्लिन से, आपके लाइफस्टाइल से। ये कह रहे हैं कि कोई ऐसा तरीका इंस्टेंटली वीर्य की भरपाई करने का, इंस्टेंटली वीर्य की भरपाई कभी नहीं होती। अगर आप ऐसा सोच रहे हैं इसका मतलब यह है कि आप थोड़ा सा डेस्परेट हो रहे हैं, आपको जल्दी रिजल्ट चाहिए। लेकिन याद रखें, अगर किसी ने बहुत सालों से गलत काम किया है तो वो तेज़ी से उसकी भरपाई नहीं हो सकती ना। मान लीजिए किसी ने बहुत ज़्यादा गंदी ईटिंग हैबिट पाल ली है, तो वो एक दिन अच्छा खाने से उसका शरीर क्या हेल्दी हो जाएगा? सिर्फ एक दिन खाने से? वो पहला स्टेप है। आपको चलना है हज़ार कदम, लेकिन आपने अभी पहला कदम चला है, तो इंस्टेंटली आप हज़ार कदम तक एक बार में नहीं पहुंच सकते। ये वीर्य है, सबसे मुश्किल है बनना, जैसा कि मैंने आपको दो वीडियो पहले मैंने आपको बताया था इसके बारे में। I hope आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। Instagram का लिंक आपको मिल जाएगा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। फटाफट से आइए और जुड़िए हमारे साथ, हम सब एक साथ ग्रो करेंगे और मिलकर एक दूसरे की हेल्प करेंगे ताकि एक साथ हम सब ब्रह्मचर्य को दूर दूर तक फैला सके। एक स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी बना रहे हैं हम, आप भी आइए, बहुत ज़्यादा फायदा होगा। आज के लिए बस इतना ही। शेयर करिए इस वीडियो को एक ऐसे इंसान के साथ जो वीर्यनाश करता है, ताकि उसकी भी मदद हो सके। ख्याल रखिएगा अपना, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।